Hi guys, welcome back to food way to heart. तो गाइस, लास्ट व्लॉग में हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम आपके लिए नई नई रेसिपीज़ लेकर आएँगे। तो आज हम आपके लिए लाए हैं ये मिक्स वेजिटेबल। यकीन मानिए, ये सुंदर से दिखने वाली सब्ज़ी खाने में टेस्टी भी है और जब आप इसे बनाएँगे तब आप इस बात को यकीनन मानेंगे। ये सब्ज़ी टेस्टी होने के साथ साथ एक तो टाइम भी कम लेगी एंड साथ में ये आपके बजट में भी आएगी। इसके लिए हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो आइए हम इसे बनाते हैं। इसके लिए हमने ये अदरक का डेढ़ इंच के करीब टुकड़ा लिया है एंड ये दस पंद्रह लहसुन की कलियाँ जो पंद्रह ही होंगी। एंड हम दो अनियन लेंगे, आप देख सकते हैं, एंड दो पोटैटो यानी आलू लिए हैं हमने। एंड इसके लिए हमने पाँच छः कैरेट ली हैं, ये गाजर ली हैं और साथ में हमने लिए हैं हरी मटर, जो कि वज़न में देखा जाए तो एक किलो हमने एक किलो मटर के दाने इसमें निकाले हैं। इस तरह से बिल्कुल स्मॉल पीसेस में हम जो कैरेट है उसे चॉप कर लेंगे एंड उसी तरह से ये आलू भी हम चॉप करेंगे। और ये एक बाउल हमारा बॉल जो है ये हमने मटर हरी मटर ली है और आप देख सकते हैं आलू को भी हम बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे इस तरह से। बिल्कुल स्मॉल पीसेस रखें ताकि जब हम इसे बनाएं तो मटर और जो हमारी कैरेट है उसके बराबर ही हमारे आलू भी होने चाहिए, ताकि खाने में हमें सब्ज़ी का टेस्ट अच्छे से आए। हम देखिए ये बिल्कुल हमने अनियन जो लिए हैं बिल्कुल स्मॉल पीसेस में इसे कट कर लेंगे इस तरह से। और ये देखिए हमने तीन ये टमाटो लिए हैं और इसे भी हम स्मॉल पीसेस में इस तरह चॉप करेंगे। कभी भी सब्ज़ी बनाने से पहले हमें सारी प्रिपरेशन कर लेनी चाहिए, जिससे हमें हड़बड़ी नहीं रहती और सब्ज़ी टेस्टी बनती है। आप देख सकते हैं इसके लिए हमने सरसों का ऑयल लिया है जो कि एक कड़छी है छोटी वाली, एंड उसमें एक चम्मच हमने ये भरका ज़ीरा लिया है। एंड ये देखिए अब हम इसमें अनियन डालेंगे। ये देखिए हम अभी मसाला कोई नहीं डालेंगे क्योंकि हमें अनियन भूनना है। तो इसे जब भी हम ये देखिए फ्राई करेंगे इसे, जब ये ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तभी हम कोई भी इसमें ड्राई मसाले यूज़ करेंगे। ये जो प्याज है इसे कभी भी ब्राउन कलर का नहीं होने देना चाहिए, उससे सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आता। एंड जो हमारी ये जिंजर गार्लिक उसको हमने एक ग्रीन मिर्च के साथ पीस लिया है अच्छे से। अब जो अदरक है इसका कड़वापन सब्ज़ी में नहीं आएगा एंड ये तीखी नहीं रहेगी। अब हम इसमें नमक डालेंगे अपने स्वाद अनुसार ये टर्मरिक एक चम्मच और साथ में ये रेड चिली पाउडर। इसे एक मिनट भूनेंगे। एंड देखिए इसका एक अलग ही एरोमा आएगा आपको। आप अब इसमें हम डालेंगे ये टोमेटोस जो तीन हमने लिए थे मीडियम साइज़ के, एंड इसे भी अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें हम धीरे धीरे करके जो हमारे आलू एंड गाजर थी उसे इसमें मिक्स करेंगे एंड भूनेंगे। सबसे पहले हमें आलू डालने हैं, उसके बाद हमें कैरेट डालनी है। एंड कैरेट को आप देखिए पतली कैरेट लें, अगर आप मोटी कैरेट का, काट रहे हैं तो उसका जो सेंटर का पार्ट होता है वाइट वाला उसे थोड़ा निकाल दें, क्योंकि उसका अपना कोई टेस्ट नहीं होता, वो लकड़ी के जैसा होता है एंड वो हार्ड भी होता है एंड टेस्टलेस, तो उसे थोड़ा सा निकाल दें एंड बाकी को कट कर लें। अब ये देखिए अब हम ये सब्ज़ी अच्छे से भून रहे हैं ताकि इस पर हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से चिपक जाएं और सब्ज़ी के अंदर एक अच्छा सा टेस्ट चला जाए। ये देखिए पानी डालकर हम इसे भून रहे हैं क्योंकि हमने इसे ज़्यादा ऑयल में नहीं बनाना और हमने मटर भी इसमें डाल दी हैं। आप देख सकते हैं ये मटर जो हैं इनको आप देखिए बिल्कुल ऑयल इन पर लग चुका है। इनका कलर देखिए बिल्कुल ग्रीन सा हो जाएगा। आप देखेंगे बहुत ही कम घी में यानी ऑयल में हम ये सब्ज़ी पका रहे हैं, फिर भी इसका टेस्ट इतना अमेजिंग होगा कि आप हैरान हो जाएंगे। आप इसे ढक दें एंड बीच बीच में से चले जाएं, लेकिन तीन मिनट से ज़्यादा आप दूर ना रहें एंड चेक करते रहें कि नीचे जो ये मॉइस्ट होनी चाहिए, यानी इसमें पानी होना चाहिए सब्ज़ी में। अगर नहीं है तो थोड़ा सा पानी आप डाल देंगे, क्योंकि ऑयल हमने ज़्यादा यूज़ नहीं किया तो आपकी सब्ज़ी नीचे से जल सकती है। तो इसलिए जब भी आप इसे ढकें, एक तो जो फ्लेम है उसे लो टू मीडियम ही रखें और ढकने के बाद दो मिनट के बाद, तीन मिनट के बाद आप आकर चेक करें कि उसमें नीचे तली में वो सब्ज़ी लगे नहीं एंड अच्छे से वो मॉइस्ट होनी चाहिए। अगर नहीं है तो पानी डाल लें। ये देखिए हमने इसमें थोड़ा पानी डाल दिया है। अब हम फिर से इसे ढककर पकाएंगे। एंड जब भी आप देखें कि अगर ये कच्ची है तो उसे ढक दें। ये देखिए कुछ तो हमारे ये, ये देखिए नरम हो चुके हैं पीसेस, पर अभी हमें थोड़ी देर इन्हें और पकाना होगा। आप देख सकते हैं इस तरह से चेक करते रहें। देखिए इसमें अभी ये इसने पानी छोड़ दिया है। अब हम इसे जब भी ये कुछ पक जाए तो उसके बाद आप इसे खुले रखकर ही पका लें, क्योंकि ये पानी भी अच्छे से सोख लेगी एंड साथ में एक टेस्टी सब्ज़ी आपके लिए रेडी होगी और जो हेल्दी भी होगी, क्योंकि घी कम यूज़ करने से ये हेल्थ पे बैड इफेक्ट इसका नहीं होगा ऑयल का। लेकिन आप देखेंगे कि थोड़ा बहुत ऑयल तो हमारी हेल्थ के लिए भी ज़रूरी है। हमें घी यूज़ करना चाहिए, लेकिन ये ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ ना करें।
अगर आप फिट हैं तो आप यूज़ कर भी सकते हैं और अगर आपको ऑयल ठीक नहीं रहता तो आप कम ही यूज़ करें। इस तरह से थोड़ा सा ऑयल लेके हम इसे तड़का लगाने वाले हैं, जिसके लिए मैंने थोड़ी सी turmeric, red chilli powder and ये ग्रीन मिर्च ली है, स्लिट कर लिया है इसे। लेकिन इसे गैस को ऑफ़ कर दें, नहीं तो ये डालते ही मसाले जल जाते हैं। आप देख सकते हैं हमारे जले नहीं हैं, ये येलो ही कलर में रहने चाहिए। इसका कलर डार्क येलो से ज़्यादा ना हो, अगर ये जल जाएगा तो सब्ज़ी का टेस्ट भी बिगड़ जाएगा। इस तरह से हमने इसे तड़का लगा दिया है। लीजिए, ये आलू मटर और गाजर की सब्ज़ी हमारी रेडी है। अब इसके लिए कुछ ज़रूरी tips and tricks. Mix veg बनाने के लिए आपको इसमें गाजर की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है, उससे कम हरी मटर की एंड उससे कम आलू रखने हैं। एंड सेकेंडली आपको इसके लिए मटर बिल्कुल मीठे लेने हैं, यानी उसका जो छिलका होता है वो बिल्कुल मोटा वाला लें एंड ग्रीन कलर का जिस पे शाइन हो तो उसकी मटर जो होती है वो मीठी निकलती है। एंड जो गाजर लें वो पतली लें, जिसमें अंदर जो उसमें वाइट कलर की लकड़ी जैसी होती है वो कम हो और उसको निकाल दें अगर वो ज़्यादा हो तो। एंड इसे बिल्कुल स्मॉल पीसेस में काटें और एक जितने हों ताकि सभी वेज मिक्स लगे एकदम। एंड साथ में इसे बनाने के लिए जब आप अनियन भुनें तो उसे बिल्कुल काला ना होने दें, उसे ट्रांसलूसेंट होने पर ही उसमें मसाले मिलाएँ एंड उसके बाद आलू मटर एंड गाजर मिला दें। एंड इसे ढककर पकाएँ एंड जब भी आपको लगे इसमें पानी डालते रहें एंड साथ में इसकी जो फ्लेम है उसे लो टू मीडियम ही रखें। हाई पर करके गलती से भी ढकना दें, नहीं तो वो नीचे से जल जाएगी। इसे बनने में टोटल पंद्रह मिनट का टाइम लगेगा। तो अब आप क्या सोच रहे हैं? जाइए आप भी इसे बनाइए, खुद भी खाइए और अपनों को भी खिलाइए। एंड हमसे जुड़े रहें एंड हमें फीडबैक देना ना भूलें। तब तक के लिए बाय, टेक केयर। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ एंड एक नई सोच के साथ।